श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज रविवार का दिन है। जैसा कि आप सभी को पता है, रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव को समर्पित होता है। रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव की पूजा आराधना की जाती है, उन्हें जल अर्घ दिया जाता है। साथ ही कहा जाता है कि रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव को जल अर्घ देने से कुंडली में सूर्य की मजबूती होती है, जिससे कि व्यक्ति की प्रत्येक कार्य में जो भी उलझनें आ रही हैं वह हल होती हैं। प्रत्येक उलझनों का, प्रत्येक समस्याओं का समाधान होने लगता है। ऐसे में दोस्तों, आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं, यह उपाय बहुत ही कारगरी है। इस उपाय को करने से आपका जो भी कार्य है वह बन जाएगा। साथ ही इस उपाय को वह स्त्रियां भी कर सकती हैं जिन्हें संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है या फिर जीवन में कई समस्याओं ने घेर रखा है। तो आप लोग इस उपाय को एक बार ज़रूर करके देखें, आप लोगों को बहुत अच्छा इससे लाभ प्राप्त होगा। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दें। भगवान शिव आपकी सभी मनोकामना पूर्ण करेंगे, आपके जीवन के तमाम दुख दर्दों को दूर करेंगे। दोस्तों, रविवार का दिन विशेष महत्वकारी होता है। रविवार के दिन का सप्ताह के प्रत्येक वारों के विशेष महत्व के जितना ही एक महत्व माना गया है। साथ ही दोस्तों, रविवार के दिन कुछ विशेष उपाय जिन्हें करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। आज शाम के समय दोस्तों आप लोगों को इस उपाय को करना है। आप लोगों को एक दीपक लेना है या फिर आटे का बनाना है या फिर मिट्टी का लेना है। उसमें आप लोगों को तेल डाल देना है, तिल का। ध्यान रखना है कि तेल आपको तिल का डालना है। और फिर आप लोगों को उसमें एक बात लगा देनी है लंबी, और आप उस दीपक को उठाकर अपने घर के बाहर यानी कि मुख्य द्वार से बाहर आप लोगों को उस दीपक को रख देना है और उसके नज़दीक उसके नज़दीक यानी कि सामने आपको बैठ जाना है। और उसके सामने बैठकर आप लोगों को लगातार इक्यावन बार इस मंत्र का जाप करना है। ओम त्रिवेणी गायत्री नमो नमः। दोस्तों, इस मंत्र का जाप आप लोगों को लगातार इक्यावन बार करना है और अंत में फिर आप लोगों को उस तेल की जो बाती है उसमें अपनी अनामिका उंगली को उठाना है यानी कि दबाना है और थोड़ा सा तेल अपनी नाभि में लगाना है और नाभि में लगाते हुए वापस इस मंत्र को बोलना है, ओम त्रिवेणी गायत्री नमः। इस प्रकार से दोस्तों आप लोग इस उपाय को जरूर करें, आपको बहुत अच्छा प्रभाव और इससे लाभ प्राप्त होगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस उपाय को पूरे विश्वास के साथ करें, आपको अवश्य लाभ प्राप्त होने लगेगा।